नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Poonam Singh Recipes में। और मैं पूनम आज आप लोग को जाड़ा स्पेशल सरसों की साग की recipe लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। तो ये साग मकई की रोटी, दही, गुड़, प्याज की कुचरी, आलू बैंगन की सब्जी और कदीमा कोहड़ा की सब्जी के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। और सरसों का साग तो मकई की रोटी के साथ चार चांद लगाता है स्वाद में। तो जो मेरा मेन recipe है वो है सरसों का साग फ्रेंड्स। तो ये है मेरे किचन गार्डन का व्यू और हम इसमें सरसों का साग डाले हुए हैं, बोए हुए हैं। तो ये साग कुछ घना हो गया है और घना जानकर भी बोते हैं ताकि इस साग का सेवन कर सके हम। तो मस्टर्ड सीड्स भी हो जाता है फ्रेंड्स, साल भर मसाला के लिए। तेल तो नहीं हो पाता है लेकिन मसाला हो जाता है मेरे किचन गार्डन के सरसों से। तो काफ़ी घना सरसों हो गया था, तो देखिए कैसे उसको अलग-अलग करके हटाकर थोड़ा गैप दे रही है साग को कि जो फल है तो अच्छा फल पकड़े उसमें। तो साग निकालने के बाद फ्रेंड्स देखिए इसका निराई हो रहा है, मतलब कि इसका सॉफ्ट पत्ती जो है उसको हम लोग तोड़ ले रहे हैं। यह है हेल्पर मेरी, वही तोड़ रही है। तोड़ने के बाद आपको काटने का मन हो काटे, आप ऐसे भी बॉयल कर सकते हैं। तो इधर पानी हम गरम रख दिए हैं। सरसों का पत्ता तोड़ने के बाद साग का पत्ता उसको अच्छी तरह से वॉश करने के बाद हम इधर बॉयल पानी में डाल दिए हैं इसको उबालने के लिए। तो पाँच से सात मिनट तक इसे हम हाई फ्लेम पर उबालेंगे। तो सारा पत्ता हम इसमें डाल दिए हैं साग का पत्ता फ्रेंड्स, और इसको हम ढक देंगे और ढक कर उबालने से जल्दी उबल जाएगा। तो देखिए बॉयल हो चुका है और इसको हम निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। स्ट्रेनर की सहायता से हम गर्म पानी को निकाल लेंगे। इधर हम ले लिए हैं मिक्सी का जार, इसमें हम कोर्सली पीसेंगे क्योंकि बच्चे थोड़ा रुखड़ा रुखड़ा लगता है तो नहीं खा पाते हैं, तो हम पीस कर बनाते हैं फ्रेंड्स। आप धीरे धीरे मीडियम फ्लेम पर इसको डेगची या तसली जो भी हो बोलते हो उसमें आप बना सकते हैं इसको मथनी की सहायता से चला चला कर, तो वो भी अच्छा लगता है। और इधर हम मलाई डालकर इसको कोर्सली ही पीसेंगे, ज़्यादा बारीक चिकना पेस्ट नहीं करना है। कोर्सली पिसा हुआ सरसों के साग का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स। तो आज दीपावली सेलिब्रेट हो रहा है तो बीच बीच में पटाखे की भी आवाज़ मिल सकती है फ्रेंड्स, तो इग्नोर कीजिएगा। तो सरसों का साग पीसने के बाद हम पैन गरम कर लिए हैं, इसमें डालेंगे हम वाइट बटर, क्योंकि मेरे पास वाइट बटर ही उपलब्ध था तो हम डालेंगे एक सर्विंग स्पून वाइट बटर और इसी में डाल देंगे हम सरसों का साग जो पिसे हुए थे।
इसको हम चला चला कर इसको पानी सूखने तक हमें इसे फ्राई करना है, पकाना है, ताकि इसका पानी सूख जाए। तो जो इसमें कसैलापन है, थोड़ा कड़वापन रहता है, वो होता है कि ब्लैक सीड वाली जो मस्टर्ड होती है ना, उसका थोड़ा सा जो पत्ता होता है वो कड़वा होता है। ये है येलो मस्टर्ड, तो इसका पत्ता सॉफ्ट भी होता है और उसमें उतना कड़वापन नहीं होता है फ्रेंड्स। तो हम इसको चला चला कर सुखा लेंगे। इसमें हम भुना हुआ मकई का आटा डालेंगे एक सर्विंग स्पून। इससे है कि साग का स्वाद भी बढ़ता है और थिकनेस भी आ जाता है साग में। आप इसे मकई की रोटी के साथ खाइए, उसके साथ तो ये बहुत ही लजीज लगता है। आप वैसे चावल और रोटी के साथ भी खा सकते हैं, पूड़ी पराठा के साथ नहीं। तो ऐसे ही चला चला कर हमें इसे अच्छा अच्छी तरह से तैयार कर लेना। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक तो ज़रूरी है साग में, बिना नमक के स्वाद स्वाद भी नहीं आ सकता है किसी भी नमकीन चीज़ में फ्रेंड्स। तो हम इसमें डालें स्वाद के अनुसार नमक और उसको चला चला कर हम फ्राई कर लेंगे। देखिए पानी इसका सूख रहा है और थिकनेस भी बढ़ रहा है साग का। खुले में ही इसको पकाएं, ढक कर नहीं, भाप से पानी जल्दी सूख लेता है। तो देखिए अब साग हो गया है तैयार। तो अब इसमें हम डालेंगे ऊपर से सरसों का तेल। तो उधर देखिए हम साग तब तक ठंडा हो रहा है, तब तक हम इधर मकई का रोटी में बना लेते हैं। मेज मेज जो होता है मक्का, इसका खाने, इसको रोस्ट करके इसका आटा पीसा जाता है और उसके बाद तब इसको हम लोग बनाते हैं। देखिए हाथ के साथ इसको बेल नहीं सकते हैं, उठेगा नहीं, चिपक जाएगा बेलन में। वैसे आप प्लास्टिक की मदद से इसको बेल कर और प्लास्टिक हाथ पर लेकर ही तावा पर डाल सकते हैं, लेकिन सबसे आसान रहता है हाथ पर ठोक कर और ऐसे बनाइए, रोटी बहुत ही लजीज बनती है फ्रेंड्स। और सरसों का साग और मकई की रोटी तो फेमस है और ये घर घर में बनते हैं जाड़े के दिन में, हमारे नॉर्थ बिहार में भी और पंजाब का तो फेमस है ही। फिर देखिए आटा को तुरंत मिलाया जाता है और तुरंत बनाया जाता है, तो इसको भी हमें मीडियम फ्लेम पर पकाना है धीरे धीरे, तुरंत नहीं पलट सकते जब तक दूसरी तरफ ये टाइट नहीं हो जाता, सिक नहीं जाता। इधर साग भी ठंडा हो चला है फ्रेंड्स, इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल का झांस बहुत ही स्वादिष्ट लगता है इस सरसों के साग में। और इधर हम डाल दिए हरी मिर्च पाँच छः काट लिए हैं, आठ दस कली लहसुन का और एक इंच का अदरक हम टुकड़ा ग्रेट कर लिए हैं फ्रेंड्स, जो स्वादिष्ट बनाता है हमारे सरसों के साग को।
तो आप लोग में से कितने लोग सरसों का साग खाए हैं और बनाए हैं, हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए साग करीब तैयार हो चुका है और अब हम करेंगे इसका प्लेटिंग। तो हम ले लेंगे एक बोल, बोल में हम साग को सर्व करेंगे आप सबके लिए। और ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगे पहले बना कर खाइए, टेस्टी लगे तब लाइक कमेंट शेयर तो बनता है फ्रेंड्स। तो देखिए इसको हम सर्व कर रहे हैं और ऊपर से हम थोड़ा सा और डालेंगे सरसों का तेल। और जो हम अदरक लहसुन और मिर्ची डाले थे, डालकर मिलाए थे, उसको ऊपर से भी हम गार्निश कर देंगे। और थोड़ा ये खाने में बहुत ही लजीज लगता है, दांत के नीचे कचकच पड़ता है, खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो चलिए पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोग को दिल से धन्यवाद फ्रेंड्स। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ, एक अलग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day, thanks for watching. जाड़े की मशहूर सरसों का साग का आनंद लीजिए आप सब फ्रेंड्स।